में मून्दी लिख दो शाल दुशाला का पिडा अरे खट्था कर नरसी का ब्याही मक्तावर छे बापडा अरे असी हजार तो मोरा लिख दो क्रोड रुपईया रोकरी अरे कागज में दो भाटा लिख दो यू उठ बोली डोकरी अम महराज जो माहरा लिखाया तो हजार थान में मुंदी के लिख दो शाल दुशाले कपड़े लत्ते खूब जम करके लिखाया इतने में भाबासा मासा खड़ी होकर के बोली अरे नारायन दो भाटे भी लिख दे नारायने का महासा भाटा अटी कम पड़ रहा है कई अटे है जिक हूँ करम फोड़ लो वटु का भाटा मंगा रहा हो अरे बोले वो भाटे नहीं तो कौन से बोले सोने के भाटे बोले सोने के भाटे का क्या करोगे बोले बुड़ा पे में मेल उतारने के काम आएंगे अब आप देखो आप विचार देखो सोच देखो कितनी बड़ी है तो भाबासा मासा लिखाती है कि दो सोने के भाटे भी लिख देना और मायरे का कागज जब तयार होने लगा तो नानी भाई भी सब देख रही थी कि मेरे पिताजी का मजाग बनाया जा रहा है और कागज जब नानी भाई के सामने गया तो घरवालों ने कहा कि नानी तुझे भी अगर कुछ मंगा ना हो तो तू भी लिखवा दे तो नानी क्या कहती है नानी बाई बोली थे तो लिखो ही इती और इमहारे तो सासरिये थे आई जो ही मती नानी बाई ने कहा कि मेरी तरफ से तो इती लिख दो आप पिता जी यहाँ पर आना ही मत मारी तो सासो जीने माहेरा की ख्यात और माहेरो जुडे तो लेकर आई जो भली भात नानी बाई ने कहा कि मेरी सासो को बहुत माहेरा चाहिए इसलिए आप अगर माहेरा जुडे तो आप यहाँ पर आना वरना आप आना ही मत और नानी बाई कहती है कि इतनो तो संदेशो मारो कहदी जो जोशी अरे माहेरा बिना तो थारी हासी ही मोसे बोले इतना संदेशा कह देना कि बिना माहेरे के अगर यहाँ आ गए तो आपका मजाग बनने वाला है आपकी हसी उड़ने वाली है इसलिए आप आना ही मत अब महराज माहेरा तयार हुआ और कंकू पत्री के साथ माहेरे का कागज लगा करके गाओं के जो सबसे व्रद ब्राह्मन देवता थे उनको बुलाया गया क्योंकि यहाँ पर भी मन में खोट है इन्होंने विचार किया कि ऐसे व्रद ब्राह्मन देवता को दो कि यह जब पेदल पेदल जाएंगे तो जब तक जुनागर पहुँचेंगे तब तक अपने ब्याव ही निपड जाएगा न रहेगा बास न बजेगी बासुरी बुरे भी नहीं बनेंगे और काम भी बन जाएगा तो गाओं के जो सबसे व्रद ब्राह्मन देवता है कोकलिया ब्राह्मन को बुलाया जाता है घर को भ्राह्मन को कलियो और श्री रंग लियो बुलाया पहले दीनी पत्रिका ने यो कागद ले जाया सबसे पहले तो पत्रिका दी और श्री रंग जी ने कहा कि हमारे ब्याई जी को नरसी जी को ये पत्रिका और कागज परदान कर देना इधर ब्राम्मन देवता जब निकलने लगे तो श्री रंग जी कहते हैं कि महारा तो सगाने पांडे राम राम कहीं जो और एक तो दिहाडे नरसी महता के घर रही जो श्री रंग जी ने का आप जा रहे हो तो हमारा राम राम कहना हमारा प्रणाम कहना क्या हमारी परंपरा थी क्या हमारे संस्कार थे पहले जब लोग मिला करते थे तो सामने मिलते ही दो दस्तक और एक मस्तक राम राम सा जैस्षिर कृष्णा लेकिन आज तो मिलते ही हाए अब हाए तुमको लगरी है कि अगले के लगाना चाहते हो बात क्या है क्या हमारे संबोधन थे और क्या हमने उनकी दुर्दशा किये हाए का मतलब क्या होता है इसलिए मैं अक्सर कहा करता हूँ कि हाए हलो छोड़ो और राम राम लेकिन आजकल तो वहारा जाते ही हाए ने हलो रामा शामा चला गया चला गया नमस्कार क्या हमारी परंपरा थी नमस्कार करने की परंपरा हमारी सब्वेता आजकल तो लोग जाते ही हाथ मिलाते है हमारे पुर्वजों ने क्या सोच कर कि ये परंपरा निर्मान की होगी अब मान लो आप जिससे हाथ मिला रहे हो उसके हाथ में अगर किटाणू है उसके हाथ में जमस हैं तो वो आपके हाथ में भी आएंगे और आपके हाथ में आएं तो आपके शरीर में भी जाएंगे इसलिए संबोधन कैसा होना चाहिए ये दो दस्तक और एक मस्तक ये हमारी सब्विता थी ये हमारी संस्कृती थी लेकिन महराज आज तो रामा शामा चला गया ने चला गया नमस्कार हाथ मिलावे ने जटका देवे और थेंक यू बोले बारंबाद अब तो सीधे आते हाथ मिला करके जटका देते हैं क्या हमारी संस्कृति थी विचार करिए पहले लोग मिला करते थे आज भी जो प्राचिन लोग है मिलते ही हाँ जोड़ करके राम राम सा और इसमें भी कितना बड़ा विज्ञान है दो बार ही राम राम क्यों बोला जाता है आप जब मिलते हो तो क्या संबोधन करते हो राम राम सा तीन बार बोल देते चार बार बोल देते एक बार बोलते लेकिन दो बार ही क्यों इसके पीछे उन पुर्वजों की क्या गणित रही होगी देखो राम में तीन अक्षर है रकार, अकार और मकार और हिंदी की वर्णमाला खोल करके देखना रकार जो शब्द है र वो वर्णमाला में आता है 27 नंबर पे कितने? 27 नंबर पे फिर आ की मात्रा वो आती है दूसरे नंबर पे और फिर मकार वो आता है 25 नंबर पे तो 27 और 25 कितने हुए? जोर से बोलो 52 और आ की मात्रा आती है दो नंबर पे प्लस दो कितने हुए? चोपन तो एक राम का योग हुआ चोपन और आप बोलते हो राम राम तो चोपन और चोपन 108 ये हो गई आपकी एक माला केवल राम नाम का इस्मर्ण दो बार करने मात्र से हमारी एक मानसिक माला फिर जाया करती है क्या उन महापुर्शों का गणी तरह होगा? क्या हमारी संस्कृति रही है? विचार करिए इसलिए जब संबोधन करें तो प्रात्र काल उटकर के भगवान का नाम लें जब एक दूसरे से मिलें तो प्रमात्मा के नाम से संबोधन करें ये हमारी पूर्वी सब्विता है लेकिन आजकल तो महाराज पाश्यात्य संस्कृति का ऐसा रंग चड़ रहा है कि इस विज्ञान की भोतिक वादी चकाचोंद में हम हमारे संस्कार संस्कृति को भूलते जा रहे हैं लेकिन ध्यान रखना जब जब भी सुर्य पस्चिम में गया उसे अस्त ही होना पड़ा है अगर सुर्य को उदे होना है तो पूर्व में ही आना पड़ता है अरे हमारी तो वो संस्कृति है जो व्यक्ति को उदेमान बनाती है व्यक्ति का उत्थान करती है और पस्चिमी संस्कृति में जाओगे तो संस्कार संस्कृति और समाज सब का नाश कर वेठोगे इसलिए ये कथाएं हमें संस्कार प्रदान करती है कोकलिया ब्रह्मन देवता पत्रिका लेकर के प्रस्थान करते हैं अब व्रद्ध अवस्ताए धिरे धिरे जा रहे हैं पहला दिन निकला लेकिन अभी तो गाउं से भी बाहर नहीं पहुँचे और दूसरे दिन जब प्रातर काल धिरे धिरे बढ़ने लगे तो सायंकाल हुआ तब तक गाउं के बाहर एक बगीचे तक पहुचे मन में आया कि अब विश्राम कर लेना चाहिए और जैसे ही रात्री परियंत विश्राम किया भगवान ने विचार किया मेरे भक्त की पत्रिका ये ब्रामन देवता केसे पहुचाएंगे इसलिए आदेश देते हैं भगवान अपने पार्षदों को और भगवान ने कहा जाओ और भ्रामन देवता को अर्ध रात्री में जुनागड पहुचा दो जूजे दिन तो चालियो जोशें कर कर मन में रोश और बागाताई पहुचो जिन रो किन ने दीजे दोश अर्ध रात्री में भगवान का विमान आता है और सिधे विमान में बेटा करके भगवान के पार्षद अर्ध रात्री में ब्रामन देवता को जूनागड में पहुचा देते हैं अब महाला जेसे ही सुबह प्रातकाल हुआ और ब्रह्मन देवता जागे तो क्या देखा मन में विचार किया कि सोय तो कहीं और थे और अब नजारा कुछ और दिखाई दे रहा है फिर मन में सोचा कि बुड़ापा है याद तो रहता नहीं है हो सकता है कोई भूल पड़ गई हो और जाकर के गाउं वालों से पूछते हैं कोकलिया ब्रह्मन देवता कि भाईया ये कौन सा गाउं है ये किसका गाउं है पूछे जोशी कोकलियो और यो है किस रोगाव पंथ भूल आयो अठे ने सांच बतावो ना जोशी जी ने जब पूछा कि ये कौन सा गाउं है तो गाउं वालों ने क्या कहा कि कहे नगर के नार नर और जूनागर है नाम सुनकर हर्शियो कोकरिशी नरसी जी कोगरा ब्रह्मन देवता ने जैसे ही सुना कि ये तो जूनागर है और ब्राह्मन देवता तो प्रसन्न हो जाते हैं कि मैं नर्शी जी के आंगन में पहुंच गया हूँ अब गाउं के बाहर जो महिलाए पनघड पर पानी भर रही थी कोकलिया ब्राह्मन उनसे जाकर के पूछते हैं कि नर्शी जी का पता क्या है पाणी की पणि हारियां थे तो की जो उपकार जी पाणी नी पणिया राखे तो की जो उपकार अरे माने तो बताओ महता नर्षी को धर्बार राम जी माने तो बताओ मेता नर्षी को धर्बार अरे आमा सामा ओवराने तीलक मणिया राम जी आमा सामा ओवराने दिले के मढ़्या अरे सूर्ज सामे पोल महता नर्शी की पाण्या राम जी सूर्ज सामी पोल मेता नर्शी जी पाण्या पणिहारियों से जाकर के जब पूछा कि भईया नर्शी जी के आंगन का पता क्या है तो क्या कहती है कि आमहा सामा ओवरा ने तिलक मंडिया और सूरज सामी पोल महता नरसी की पांडिया बोले महाराज जिस घर के बाहर बड़े बड़े तिलक मंडे हुए हैं जिस घर के बाहर धार्मिक चिन्न है समझ लेना वही नरसी जी का मकान है ये नर्शी जी महाराज के घर की पहचान थी, लेकिन आजकल अब जमाना बदल गया है, पहले के घरों में हर घर के बाहर धार्मिक चिन्न हुआ करते थे, और उससे पता चल जाता था कि ये किसी भक्त का घर है, किसी भगवान के लाडले भक्त का ये अंगन है, और प्राचिन समय में हर घर के बाहर लिखा होता था अतिथी देवो भव, पर समय बदला और लोग लिखने लगे शुब लाब, फिर समय और बदला लोग लिखने लगे रिद्धी सिद्धी, समय और बदला लोग लिखने लगे सू स्वागतम, फिर समय और बदला लोग हर घर के बाहर लिखने लगे मौश्ट वेलकम, और अब तो इतना समय बदल चुका है कि हर घर के बाहर लिखा है कुट्टों से, वाह, आपको भी याद हो गिया है, कहां अतिती देवो भव से शुरू हुई हमारी परंपरा, और हर घर के बाहर कुट्टों से सावधान, कुट्टे पे लाकर के हमने रखी है, क्या हमारे संस्कार थे, क्या हमारी परंपरा थी, अब आने वाले हैं, या घर में हैं, लिखा किसके लिए हैं, यही पता नहीं चलता है, विचार करिए, नरसी जी के आंगन की क्या पहचान थी, आमा सामा ओवरान तिलक मंडिया, सुन्दर, चबूतरा और बहार, तिलक मंडे हुए बड़े सुन्दर, लेकिन महाराज जो प्राचिन परंपराएं थी, वो सब लुप्त होती जा रही है, पुराने लोग कहा करते थे, हमारे राजिस्थान में बहुत बड़िया कहावत है, आप लोग भी राजिस्थान के सन्निकट हो, तो मालवी और मेवाडी में कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, इसलिए कहीं कहीं मेवाडी आए तो आप समझ सकते हो, पुराने लोग कहा करते थे, कि घर बनानो छोटो, कपड़ो पहननो मोटो, खानो मक्का को रोटो, तो कदे नी आवे तोटो, लेकिन आज के जमाने में लोगों ने पूरा उल्टा कर दिया है, घर तो बनानो मोटो कपड़ो पहननो छोटो खानो होटल को रोटो महराज आज तो सटड़े है आज तो संड़े है आज तो बहार जाना है आज नहीं जाएंगे तो कब जाएंगे एक ही तो संड़े मिलता है सप्ता में वाह ये तो मन में नहीं आता है कि आज संडे तो रामदौरे चले आज संडे तो नरसिंग मंदिर चले लेकिन होटल चलने की सबसे पहले मन में आती है और जब खानो होटल को रोटो तो हमेशा ही रेवे टोटो ही टोटो क्योंकि जेसा अन वेसा मन तो विचार करिए क्या हमारे पुरोजों ने संसकार प्रदान किये नर्सी जी महराज के आंगन की यही पहचान थी कि घर के बाहर ही पता लग जाता था कि यह किसी भक्त का आंगन है और इधर जेसे ही पांडे जी ने देखा कि यह नर्सी जी का मकान है नर्सी जी का आंगन है तो पांडे जी अंदर प्रवेश करते हैं पांडे जी तो जाय पोली माही ने धस्या और बेठोडा साधूडा हड़ हड़ ही हस्या जेसे ही अंदर प्रवेश किये जितने संत लोग बेठे थे क्योंकि नर्शी जी के यहां तो संतों का ही आनन्द था तो जितने संतों लोग बेटे थे सब मुस्कुरा देते हैं, सब हसने लगते हैं अब आपके घर में कोई महमान आए और आप इसे थोबड़ा चड़ा करके बेट जाओ तो उस महमान को अच्छा लगेगा क्या मुझे तो यहां भी कुछ लोग ऐसे दिख रहे हैं जैसे जवरजस्ती गिरफतारी वारण से लाकर के बिठा दिया हो चार पंगतिया देता हूँ आपको फूल आज खिलकर उदास है समुद्र को भी पानी की प्यास है एक बार सब मिलकर के मुश्कुरा दो अरे उस सावरिया को अच्छी हसी की तलाश है हाँ कथा सुनने आएं तो आनंद होना चाहिए चेहरे पे मुश्कुराश होनी चाहिए प्रसनता होनी चाहिए या आने के बाद भी दिमाग की वही टेंशन ने दिमाग में वही फिकर की कई घर की चावी तो घर पे नहीं भूलाए तो फिर कथा का आनंद नहीं आएगा यहां आने के बाद भी मन दुकान में रहेगा तो भी आनंद नहीं आएगा अरे दुकान तो जिंद की बर ही समाल नहीं है इन तीन दिन में इन दो कानों को समाल लो तो दुकान भगवान अपने आप समाल लेंगे हाँ आप लोग ताली बजा रहे हैं और ये नहीं बजा रहे हैं क्योंकि दुकान की बात है ना इसलिए ताली नहीं बजरी है नरसी जी महराज के आंगन में संतों ने प्रवेश संतों ने जब मुस्कुराहट प्रदान की हसे तो पांडे जी भी देख करके प्रसंद होते हैं और इतने में जो सूर्दा संत थे वो क्या कहते हैं कि मान दास अरुध्यान दास के मन में पांडेो भायो और ज्ञान दास जी बोल्याओ तो ने तो देवन आयो अर ज्यान दास जी बोल आयो तो तो दीवन आयो अर आखड पड़िया जोशी जी अलूज गई पोत जी आखड गया आंडिया उलोज गई पोत साधूडा जान्यों रे पांडे करे हैं जन्डोत अर परमहंस जी राजी हो गया भगत भला ही आयो जी अर कह शिवकर्ण घना दिन हो गया मीठो बोजन पायो पांडे जी जैसे ही अंदर प्रवेश करते हैं तो हुआ क्या पांडे जी ने पहन रखी थी धोती और जैसे अंदर प्रवेश किया तो धोती पाओं में उलज गई और पाओं में उलजी तो पांडे जी धड़ाम से गिर पड़ते हैं अब जैसे ही गिरे तो पांडे जी तो धोती के उलजने की वज़े से गिरे थे लेकिन संतों ने मन में विचार किया कि माराज भगत तो बड़ा पक्का है ये तो आते ही दंडोत कर रहा है प्रणाम कर रहा है और परमहंस जी राजी हो जाते हैं लगता है कोई भगत जीमने के लिए नियोता देने के लिए आया है और लगता है बहुत दिन हो गए इसलिए भगवान ने आज नियोता भेजा है अब नरसी जी के महाराज नरसी जी के पास तो ऐसी अलबेले संत थे इतने में नरसी जी महाराज ने कहा कि आगे होई नरसी जी बोलिया क्यों थे भार चड़ाओं और महाने तो मत करो दंडोता ठाकुर ने बिड़ दाओ बोले महाराज हमको दंडोते मत करो ठाकुर जी को आप तो प्रणाम करो अब कोकलिया ब्रह्मन देवता ने जो घर की स्थती देखी तो मन में विचार करने लगे कि सोचे विप्र कोकरिशी मन में यहां तो दालिद छायो और नागर न्यात गई सब निरफल श्री रंग सग पन पायो चारो तरफ दरिद्रता ही दरिद्रता दिखाई दे रही थी मन में विचार करने लगे कि श्री रंग जी ने मेरे साथ बहुत बड़ा मजा किया है और यहां पर तो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है पांडे जी ने जट पत्रिका निकाली नर्सी जी महाराज के हाथ में थमादी और कहा कि आपको आपके व्याई जी ने श्रीरंग जी ने याद किया है और माहेरा लेकर के आप पधारिये गाँ इधर पत्रिका देकर के ब्रह्मन देउता ने कहा चार दिन हो गए अभी तक पेट को अन्न तक नहीं प्राप्त हुआ है तो कुछ भोजन प्रशाद हो तो चार दिन से भूख लगी है कुछ भोजन प्रशाद हो तो करा दो अब पांडे जी का तो इतना कहना हुआ और नरसी जी क्या जवाब देते हैं नरसी जी महाराज ने कहा लेने देने को भगवान का नाम है भगवान का नाम लो और बेट करके भजन करो इसी में सार है इतने में पांडे जी ने मन में सोचा कि आज तो बड़े बुरे फसे ऐसा हमें पता होता तो मैं क्यो पत्रिका लेकर के आता और नरसी जी महाराज तो पत्रिका देख करके मगन हो जाते हैं कंकु पत्री बाच नरसी मगन भया अरे महाने महा का ब्याही भला याद तो किया नरसी जी महराज ने कहा कि चलो कम से कम 22 अगों ने याद तो किया इतने में नरसी जी महराज की पत्नी ये सारा द्रश्य देख रही थी नरसी जी महराज का दूसरा विवा हुआ था और ये दूसरा विवा जब हुआ तो पत्नी बड़ी करकशा थी इसने जब देखा कि पत्री का जेल रहे हैं और मायरे की बात आ रही है तो ये कहती है कि थाका तो घर माही आगे अन्य की हैं भूख और क्यों कर थे तो करश्यो जी माहेरा को सलूख वोले खाने के तो घर में दाने नहीं है और ये मायरा भरेंगे थाका तो घर माही नहीं पाव ही जवार और माहेरो भरनने मोड्यो वे गयो तैयार वोले घर में तो पाव जवार नहीं है और ये मायरा भरने के लिए तैयार हो गए तो नरसी जी माहरा जवाब देते हैं अरे बोली रेजा चुपकी रेजा घर की तू नार और थने मारा माहरा को काई आयो भार नरसी जी ने का मैंने तेरे से कब का कि तू माहरा भरना मैंने तो ये का नहीं कि तू माहरा भरना जो तेरे उपर माहरे का भार आ रहा है और तुझे भी साथ चलना हो तो चल वहां संतों की सेवा करना आनंद लेना अब ब्राह्मन देवता ने देखा कि यहां तो घर धणी धणी लोगोई आपस में लड़ रहे है अब किसी घर पे कोई जाओ और वहां पहले ही मा भारत हो रही हो तो फिर वहां से किसकिंदा कांड करने में ही फायदा है एक बार एक महमान सजन के घर पे गए जाट के घर पे और जाटनी ने कहा मैं रोज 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 जब बंद करके नकली नकली में जाट मारने लगा और जाटनी चिल लइए अरे मारयो रे मारयो मारयो रे मेहमान ने सोचा यहां तो पेली महाभारत चल रही है अपने तो आगे निकलने में ही सार है और जैसे ही वो सीधिया उतरा और धीरे से गेट खुल के देखा जाटने की मेमान तो गया और जट बाहर आकर के बोला की देख मैं तो थारे मारी पर थारे तो लागी को नी जाटनी बोली हाँ थे तो मारे मारी पर मैं तो रोई को नी इतने में मेहमान भी आकर के बोला थे भी चिंता मत करो में भी ग्योई कोनी तो यहाँ पर ये ब्राह्मन देवता की भी यही इस्तती थी नर्शी जी महाराज और नर्शी जी की पत्नी जब सुनाने लगी तो ये ब्राह्मन देवता मन में विचार करने लगे कि सुन कर सुन हाक्यो वाक्यो रयो और जोशी करें विचार श्री रंग की नहीं मस करी ने मने मोकलियो इन द्वार मन में विचार किया कि श्री रंग जी ने बहुत बड़ी मजाक मेरे साथ किये नरसी जी महाराज ने देखा कि ब्रह्मन देवता को बहुत भूक लग रही है तो नरसी जी अंदर से तुमबा मंगाते हैं नरसी जी तुमबो दियो और जैसे ही बड़ा तुमबा आया तो ब्रह्मन देवता के जान में जान नहीं सोचा इसमें कुछ मालताल होगा लेकिन हाट डाला तो देखा राम जी राजी ने जालर बाजी पांडे जी ने जैसे हाट डाला नरसी जी ने का क्या हुआ बोले नरसी जी इसमें तो कुछ है ही नहीं नरसी जी ने का इसमें हवा है और कुछ नहीं है तो बोले यह तुम्बा दिया क्यों तो नर्शी जी ने कहा कि नर्शी जी तुम्बो दियो और आटो लाओ मांग इन धन लाजो आवता धिया नहीं लोण और साग बोले महाराज आप जाओ गाओं में से आटा सबजी सब मांग करके ले आओ आप भी भोजन कर लेना और हमें भी करा देना अब कोकलिया ब्रह्मन देवता ने कहा पूरी जिंद्गी निकल गई आज तक कभी मांगा नहीं और आज इस नर्शी के चक्कर में मांगना पड़ रहा है और ब्रह्मन देवता मनी मन बड़े परेशान होने लगे नर्शी जी महराज ने देखा कि क्यों एक ब्रह्मन को सताने का पाप में अपने उपर लूँ और नर्शी जी महराज अपना केदारा राग निकालते हैं और जो केदारा राग नर्शी जी महराज ने उद्गोशित किया जब नर्सी करूना कर उठ्या, और केशव जाय जगाया, और हाथ तम्बूरो गद गदवानी, राग के दारो गाया रामची हाथ तमोलो गदगदवाणी जाग के दारो गाया हर क्रश्न क्रपाल कु बेर बुलाया विश्व कर्मा भी साथे जी किष्ट क्रपाल कु पीर बुलायो विश्क्रमा भी साथे हर इंद्र और इंद्रानी आया जल बर लाया हाथे राम जी इंद और इंद राणी आया यल पर लाया हर देर अर छपन भोग छती सुव्यंजन चटनी और अठानो राम जी चपन भोग छती सुवेंजन चटनी और अठानो अर कह शिवकर्ण अल्प मति मोरी कालग पाक बखानो राम की के शिवकर्ण अल्प मति मोरी कालग पाक बखानो नर्सी जी महराज का तो केदारा राग गाना हुआ और देखते ही देखते सारा अंधेरा समाप्त एक अधगुत प्रकाश होता है और भगवान स्वयम अपने अनुचरों के साथ 56 प्रकार के गंजन लेकर के वहाँ पर उपस्तित हो जाते हैं और जैसे भ्राह्मन देवता ने देखा तो भ्राह्मन देवता की तो आखियें चकाचोंद से भर जाती है अश्ट सिधिनव निधी विराजे देह धार कर आई और कामधेन कल्प व्रक्ष चंद्रमणी चित्रा बेली चाई देखते ही देखते भगवान और अपने अनुचरों के साथ स्वयम इंद्र ब्रह्मा रिद्धी सिध्धी सारे के सारे वहाँ उपस्तित हो जाते हैं और जैसे ही चपन भोग लगा और इनको कहा ब्रह्मान देवता को कि लो अब आप भोजन कर लीजी विवस्ता हो चुकी है तो के तो भूक लग रही थी जो नर्शी जी को कोस रहे थे और अब भोजन सामने है तो ये ब्रह्मान देवता मन में क्या विचार करते हैं कि निश्चे चोर यह नर्शी लो के कोई मारग जाने और बस्ती छोड जंगल में बेठो नहीं किसी के साहारे ब्रह्मान देवता ने सुचा या तो ये नर्शी चोर है अरे अभी तो इसके पास कुछ नहीं था और देखते ही देखते ही इतना कुछ आ गया कई बस्ती छोड करके तो जंगल में बेठा है इतना धनमाल आया कहां से फिर मन में विचार आया कि के अनमादिक सिद्कर लीनी लीन हो के अनमादिक वशकर लीनी पारस लोह लगायो और एतीस उन्जन रपति घर नाही के गड़ियो धन पायो बोले महराज या तो इसने कोई तांत्रिक विद्या कर ली है कोई सिद्धी कर ली है या फिर इसको गड़ा हुआ धन मिल गया है बात क्या है जहां पर कुछ नहीं था वहां पर इतना सब दिखाई दे रहा है फिर भोजन देख तु रतमति पलटी मंत्र वादियो जान्यो और भूत खदेड मंगाई मिठाई मेलो मंत्र पिछाण्यो मन में विचार किया कि कई भूतों की मिठई तो मुझे नहीं खला रहा है अरे जिंदगी वर भजन किया और कई भूतों की मिठई खाली तो जीवन भरष्ट हो जाएगा धरम भरष्ट हो जाएगा अब अनेक अनेक प्रकार के विचार आने लगें यही तो सबसे बड़ी सम देखना इनसां सकारातमक कम और नकारातमक ज़्यादा सोचता यह कोई व्यक्ति अच्छा ऐजन करा है तो लोग क्या बोलते हैं हां जाणू इने के इनि दो नमब़ का हैं जूट व करा ही ओ अब दो नमबर के हैं कि एक नमबर के उससे क्या मतलब आयोजन हो रहा है धर्म के लिए सदूपयोग हो रहा है तो वो तो हमारे मन से नहीं निकलता है लेकिन देखना अक्सर जब लोग बात करते हैं कि हाँ हाँ जानू भी नहीं तो व्यक्ति सकारात्मक तो कम और नकारात्मक जादा सोचता है नेकेटिव थिंकिंग जल्दी बनती है तो यहाँ पर केतो ब्राह्मन देवता को भूग लग रही थी और अब जब चपन भूग सामने आये तो मन में विचार करने लगे कि ये नरसी चोर तो नहीं है ये तांत्रिक तो नहीं है कहीं इसने कोई सिद्यों को वश्मे तो नहीं कर लिया कोई तंत्र मंत्र से भूतों से तो मिठाई नहीं मंग वाली और नरसी जी महराज ने जब देखा तो मन के भाव पड़ लिये और नरसी जी कहते हैं कि कह नरसी लो सुन जोशी जी जी में ठाकुर आप और कन का मात्र मिल्या कट जावे जनम जनम का पाप राम जी कन का मात्र मिल्या कट जावे जनम जनम का पाप आरे नर्सी संग को किरीषी जी में ब्रह्मा परुसण आफे दिन इफिडसी चंु को किरीषी जी में ब्रह्मा अओ अहिञे प्रोह दौर इंद्रानी शक्ति लक्ष्मी गारि गा वियर आमति इंद्रारी ब्रह्मा कंदिचelnे शक्ति लचु मिग री गावि अब महाराज जो भोजन करने बेठे तो नरसी जी ने का ब्रामन देउता विचार मत करो तुमारे भाग्य अच्छे हैं जो भगवान का प्रशाद मिल रहा है अरे कण मात्र भी अगर अगर भगवान का प्रशाद मिल जाए तो व्यक्ति का कल्यान हो जाता है और अब ब्राह्मन देवता जीमने के लिए बेटते हैं तो ऐसी प्राचिन परंपरा थी अब तो क्या ये डीजे चल गए जो सब लोग भूल गए वरना पहले ब्याई सगे सगे समंदी जीमते तो ये मातय बेहने गारिया करती थी और उन गालियों में उस सामने वाले की जितनी बुरई होती सब गिना देती और आश्यर की बाद वो बुरा भी नहीं मान सकता था तो बोजन भी कराते जाते और साथ में गारिया भी देते जाते तो जैसे ही ब्राह्मन देवता जीमने बेठे लक्षमी जी ने मन में विचार किया कि हिसाप किता बरोबर कर लेना चाहिए क्योंकि ये ब्राह्मन देवता नरसी जी के लिए क्या-क्या सोच रहे थे कि ये चोर है कि ये तांत्रिक है तो जैसे ही ब्राह्मन देवता जीमने बेठे लक्ष्मी जी सुन्दर गालियां गाती है और ब्राह्मन देवता भोजन कर रहे हैं अब भोजन किया तो इतना कर लिया इतना कर लिया कि अजिर्ण हो गया और लुटपूण करे धरण पर लोटे बोले वचना का राजी अब भोजन करके लुटपुट लोटने लगे और नर्सी जी को कहा देखो मैंने कहा था तुमने भूतों की मिठ़ई मुझे खिला दी है अब भोजन तो खुद ने जादा कर लिया अपर माते नर्सी जी के नर्सी जी ने अश्विनी कुमार को याद किया वेद्य से उबचार प्रदान कराया और भगवान ने सारी माया समेटी ब्राह्मन देउता जब जाने लगे तो नर्शी जी ने कहा ब्राह्मन देवता वापिश जल्दी आना जल्दी हमको याद करना जल्दी पुन जुनागड में आना तो जाते जाते ब्राह्मन देवता ने कहा कि मन में कहे सकल भर पायो और जीवत डो घर जाऊं जुनागड के पंथ पावधर फेर कदे नहीं आऊं बोले महाराज मैं यहां से जिन्दा जा रहा हूं यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है जुनागड आने की बात तो दूर है जुनागड के मारग में भी में पाव नहीं रखूंगा और ब्राह्मन देवता तो यहां से प्रस्थान कर लेते हैं इधर नर्शी जी महाराज ने मन में विचार किया कि इत थोड़े दिन ब्याव के और नर्शी करमन सोच जे हों तो ले जे हों कहां और नहीं जे हों तो पोच नर्शी जी ने मन में विचार किया कि अब व्याव के थोड़े दिन बचे हैं मायरे की तैयारी कर लेनी चाहिए तो क्या मायरे में ले जाओं क्या नहीं ले जाओं इस प्रकार नर्सी जी विचार करने लगे फिर मन में आया कि अरे सबसे पहले तो भगवान के चरणों में पत्री का हजिर करूं और नर्सी जी क्या करते हैं कि पत्री तुलसी पत्रधर और करचंदन को लेप चल्यो देन स्री क्रश्न को विप्रमान मन ख्षेप पत्री का पे तुलसी का पत्र रखा और उसी कंकू पत्री पर चंदन का लेप किया और द्वारी का के मार्ग में जो पीपल का व्रक्ष था पंथ द्वारी का पीपली और धरी पत्री का जाय कर करुणा नर्सी फिर्यो ने यदु पतिले उठाय नर्सी जी महाराज ने तुलसी पत्र अरपन करके पीपल के व्रश के नीचे रखी और जैसे ही नर्सी जी महाराज घुमे तो साक्षात परमातमा करके पत्रिका को स्विकार कर लेते हैं देवता लोग पुश्पो की वर्सात करते हैं जैजे कार करते हैं बुलिए भक्त वच्सल भगवान की जी नर्शी जी महराज भगवान से प्राथना करते हैं प्रभू अब मुझे क्या चिंता है ये पत्री का भी आपको समालनी है और महरा भी आपको भरना है और मेरा काज भी आपको सुधारना है और नर्सी जी महराज कहते हैं कि प्रभू सगे समंधियों का कागज आया है मैं कुछ नहीं जानता मेरी लाज आपके हाथ में है नर्सी जी महराज प्रातना करते हैं प्रभू उन सगे समंधियों के कागज आये हैं लेकिन अब लाज आपके हाथ में है और आकाश वाणी होती है नागरिया काई सोच करो छो हरी भगतन के सहाई अरे तुम किस बात की चिंता करते हो किस बात की सोच कर रहे हो तुम कोई चिंता मत करो जब इस प्रकार से आकाश वाणी हुई तो नर्सी जी महराज सुन करके निश्चिन तो हो जाते है और नर्सी जी महराज मन में विचार करते हैं प्रभू मैं क्यों चिंता करूँ और किस बात की चिंता करूँ क्योंकि मेरे चिंता करने से होना भी क्या है होगा तो वही ठाकुर जो आप चाहोगे क्योंकि करने वाले आप हो कराने वाले आप हो मैं कौन होता हूँ और नरसी जी महराज भगवान से एक ही प्राथना करते हैं प्रभू, मैं तो आपका दास हूँ, मैं तो आपका चाकर हूँ, मेरी लाज आपको रखना है, मेरा काम चाकरी करना है, मेरा काम सेवा करना है, लेकिन आपका काम मेरी उस सेवा को सुधारना है, मेरी उस सेवा को विकार करना है और प्रतेग जीव को यही प्राथना करनी चाहिए कि प्रभु हम तो चाकर हैं आप स्वामी हो बस जीवन में आपकी चाकरी प्राप्त हो जाए इससे जादा और कुछ नहीं चाहिए प्रतेग जीव को यह प्राथना करनी चाहिए क्या कहते हैं नरसी जी महाराज और क्या प्राथना करनी चाहिए आईए आनंद लीजिएगा हो थारी चाकरी में चोक कोनी अरे राखुरे महारा सावरिया अरे चाकरी महाने राखो जी ते राखो जी माने चाकरी माने राखो हो थारी चाकरी में चोक कोनी राखुरे महारा सावरिया राखुरे महारा सावरिया अरे चाकरी महाने राखो जी ते राखो जी माने चाकरी महाने राखो जी मीठी मीठी ताजियों की सेवा करते हुए जाए हो सांवरियागी अरचाकर रहस्यों बाग लगास्यों नित उट दर्शन पास्यों इजाकर रहस्यों बाग लगास्यों नित उट दर्शन पास्यों अरे व्रंदावन के कुझ गले में गोविंदरा गुण गास्यों और वेंदा वट की कोजि का निन में गोविद राखुणी काचो, में तो गोविद राखोडी काचोर मारा साबरिया, काचोर मारा राखुणी चाकर माने राखोजी वो राखोजी माने चाकर माने राखोजी उत्थारी चाकरी में दोख कोली राखुमारा साबरिया, राखुर मारा साबरिया, अर चाकर माने राखोजी मिठी मिठी इतालियों की सेवा करते हुए, जय हो साबरिया चियुश्य। मुझा चाकरी में राखुमारा करते हुए, जय हो जय है ते कापड़ारा राखुमारा राखुमारा करते हैं, जय हमुआं करते हैं। चाकरी में दर्शन पाओं सुमिरण पाओं खर्चे अरे भाव भक्ति जागीरी पाओं जनब जनब की तर्शी ओ में तो जनब जनब की तर्शीर मारा सावरिया हो तर्शीर मारा सावरिया चाकर माने राखो दिर हो जाकर माने राखो दिर हो जाकर माने तर्शीर क्रावर तर्शीर दिर्शीर अभ्ल्ड़ को तर्शीर थां जनब जनब की तर्शीर अरे मीरा के प्रभु गहर गंभीरा रिजय मेरा खो धीरा अरे आदी रात को जर्शन देसी जल्ज मुना के तीरा अरे आदी रात को जर्शन देसी जो जर्शन देसी जल्ज मुना के तीरा मारा सावरिया ताकर माने राखो जी राखो जी साविरा पिटा कर माने राखो जी ऐसे नहीं तालियों की सेवा करते हुए उथारी चाकरी में चूक को ने राखो माने राखो जी ताकर माने राखो जी ताकर माने राखो जी बुलिये सावरिया सेठे की बुलिये नर्सी जी महराज की आईए नर्सी जी महराज केसे माहरे की तैयारी करते हैं और माहरे के लिए क्या-क्या सामान जूटाते हैं बड़ा सुन्दर प्रसंग आएगा लेकिन आपको आने वाले दिवस में श्रवन कराया जाएगा शेश अगले बुलेटिन पर बड़ा आननद आएगा नर्सी जी महराज केसे सुन्दर तैयारी करते हैं क्या-क्या कर्ष्ट आते हैं और भगवान केसे कर्ष्ट का निवारन करते हैं बड़ा सुन्दर प्रसंग आपको आने वाले दिवस में श्रवन कराएगे आईए आर्थी की तैयारी करें उससे पूर्व कुछण मेरे साथ नाम इस्मरन कर लीजिए आर्थी की तैयारी राय जारी सब्सट्वे कर दो अफ तुन कर दो उन कं ठी ठीड न से मुझे सावरिया से ठेकी स्वामी जी श्री राम चरण जी महराज की स्वामी जी श्री राम जन्न जी महराज की स्वामी जी श्री निर्भय राम जी महराज की स्वामी जी श्री राम दयाल जी महराज की श्री मोनी जी महराज की स्वामी जी श्री भगत राम जी महराज की, श्री राम निवास धाम की, सत्य गुरु देव की, सत्य सनातन धर्म की, राम जी राम राम महराज पुरे गोरम करुनावे तारं संचारे चारं मुझिगेडर हारं सदाव चंतं धिर्दयारे विंदे भवं भवानि इतानमा मी, भवं भवानि इतानमा लिए शामा तेरी आरती कन्या दोरी हात जोड़के शामा तेरी आरती का निया तेरी आरती सारा संसार करे वो हाथ जोड के सिर सोने का मुकटी भी राजे पर सोने का मुकट भी राजे गल्वे जलती माला साजे ओरी फोलन के हारे करेंगे हाती जोड के सामा तेरी आरती का निया तेरी आरती सारा संसार करे वो हाथ जोड के । प्राम्मा तिक्वी ते रायति गावे ब्राम्मा तिक्वीरोज क्वी पारी न पावी ओर करेचे जेकारी करेंगे हाथी दोड़ेंगे ओर इसे जेकारी करेंगे हाती जोड़े के ज्यामा तेरी आरती कर ओ अपनी चरण की भक्ती दीजे है अपनी चरण में मोही रखनी जे अपने शरण में मोही रखनी जे करो बविजा करी भारी करेंगे हाती जोड़े के आरती का निना तेरी आरती कारा समसारी करेंगे रखनी जोड़े राधामाद मीकि पज़ पावे है पाडे दुझे तिया पारी दरीगे हाती जोड़के पावे सुया शिया पारी दरीगे हाती जोड़के इच्चा मात तेरी आरती कटिया तोरी आरती सारासर सारे करेंगे हाक्षी जोड़े के तेरी आरती कटिया तेरी आरती सारासर सारे करेंगे हाक्षी जोड़े के रबोर गोरं गणाव थारं, नजदार थारं पुझेतहाव ददाव दम थार नित्वाओर दिति गुब्वाणी जहे सुन्माव गुब्वाणी जयदाव 550 गनया आलान की जय बत slipping भांभान की जय नचिंग भांभान की जय